Hello and welcome my dear soul family. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश हो और अपनों के साथ सुरक्षित हो। आज की रीडिंग में आपके पर्सन की करंट रीडिंग हम देखेंगे, यानी कि करंट फीलिंग्स की रीडिंग, करंट एनर्जी जानने की कोशिश करेंगे। तो बिल्कुल भी देरी ना करते हुए हम देखते हैं कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या है। चलिए, आपको अपने पर्सन पे फोकस करना है, उनके बारे में सोचना है और मैं बताऊंगी कि इस वक्त आपके पर्सन कैसा महसूस कर रहे हैं। शुरू करते हैं। पहले तो देखते हैं आपके रिश्ते में क्या होने वाला है। रिकवरी। कार्ड जाने शुरू हो गए हैं, तो बेहतर यही होगा कि जो मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स हैं, रेगुलर व्यूअर्स, वो जल्दी से लाइक कर दें रीडिंग को। Not the right time, take an action. देखो, ask for help from others, एक कार्ड और लेंगे। रिमेन पॉजिटिव। चलिए देखते हैं इस वक्त आपके पर्सन की लाइफ में क्या हो रहा है। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगी, ये पर्सन अपने बुज़ुर्गों से बहुत ज़्यादा क्लोज़ हैं। अगर इनकी लाइफ में, अगर इनके घर में, फैमिली में अगर कोई बुज़ुर्ग रहते हैं या इनके ग्रैंड पेरेंट्स रहते हैं ना, ये पर्सन उनसे बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ हैं। और यकीन मानो गाइज़, ये हर चीज़ की जो हर चीज़ की एडवाइस हो गई या आपकी लव लाइफ से रिलेटेड हो या कोई भी चीज़ हो, उनसे ये डिस्कस ज़रूर करते हैं। ऐसा लगता है कि ये पर्सन वैसे तो फ्रेंड्स इतने ज़्यादा नहीं बनाते, ज़्यादा दोस्त नहीं बनाते, क्योंकि इनको लगता है कि दुनिया बेईमान है, दुनिया पाखंडी है और हर किसी ने हमेशा इनको अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया है। लेकिन मुझे लगता है कि ये हर बात अपने ग्रैंड पेरेंट्स को बताते हैं, क्योंकि आपके पर्सन को लगता है कि इनके जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं इनको हमेशा सही गाइड करेंगे। तो किसी की मदद लेके ये पर्सन आपके रिश्ते की रिकवरी करना चाह रहे हैं। रिकवरी का मतलब ये है, जब आपका रिश्ता किसी बहुत ज़्यादा तूफ़ान से गुजरा हो, उसमें बहुत मुश्किलें आई हों, दोनों के बीच में बातचीत बंद हो गई हो या फिर किसी प्रकार का मनमुटाव हो, तो ऐसा लगता है कि यहाँ पे ना बहुत सारी दिक्कतों का एक ही इलाज है, रिकवरी। यानी कि अगर मैं स्पिरिचुअल भाषा में बताऊं तो वो है हीलिंग। दोनों की हीलिंग होनी यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि मैंने एंजल से यहाँ पे आपके रिश्ते के बारे में पूछा था, यहाँ पे पता चलता है आप दोनों की हीलिंग अभी धीरे धीरे शुरू हुई है। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें बताना चाहूँगी।
आपके पार्टनर का जो क्राउन चक्रा है यहाँ पे बहुत ज़्यादा अनबैलेंस्ड है। इसका मतलब ये पर्सन हो सकता है बहुत ज़्यादा प्रोकेस्टिनेट करते हैं, ओवर थिंकिंग करते हैं, और ये पर्सन कोई भी डिसीजन हो ये किसी की मदद के बिना नहीं ले सकते, क्योंकि इनको हमेशा लगता है कि ये गलत डिसीजन लेंगे, क्योंकि पास्ट में इस पर्सन का एक्सपीरियंस बहुत बुरा रहा है डिसीजन को लेके। तो बार बार अगर सेम साइकिल रिपीट हुई है तो मुझे लगता है इस पर्सन ने खुद पर से भरोसा खो दिया है। इनकी डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज़ अभी बहुत कमज़ोर है, इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है नॉट द राइट टाइम। अगर इन्होंने किसी थर्ड पार्टी के कहने पे अगर आपको खुद से दूर कर दिया था, अच्छा कैमरा ऊपर चला गया, एक सेकेंड, या अगर आपको किसी थर्ड पार्टी की वजह से इन्होंने दूर कर दिया था तो यकीन मानो ये पर्सन बहुत पछताते हैं उस चीज़ को लेके। इसीलिए अपने से ये कुछ नहीं कर रहे हैं, ना ही एक्शन ले रहे हैं। यहाँ पे टेक एक्शन है, फिर यहाँ पे बहुत ज़्यादा चाइल्ड लाइक एनर्जी है। इसका मतलब आप समझिए, इनके जो एक्शन है, जब भी इन्होंने बिना सोचे समझे कोई भी पड़ाव लिया है या आपको कुछ कहा है, तो अगर आप देखोगे तो बातें बचकानी होंगी, बहुत बचपने वाली, कि यार तुमने मेरे साथ ऐसे किया था तो मैं, मेरा भी हक बनता है, मैंने भी ऐसे कर दिया। तो इन्होंने ऐसा बहुत बार किया है, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि आप बहुत बार हर्ट हुए हो। आपको बहुत बार इन्होंने ऐसी चीज़ें बोली है जो आप चाह कर भी नहीं भुला पा रहे हो, तो वो कड़वी यादें ना चाहते हुए भी आपके दिमाग में काफ़ी बार आ जाती है। और इस पर्सन की करंट एनर्जी ये बोल रही है, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा सोच समझ के आपके पास आना चाहते हैं। बहुत फूंक फूंक के कदम रख रहे हैं कि इस बार इनको किसी प्रकार की कोई गलती नहीं चाहिए, क्योंकि इस बार जो इनको महसूस हुआ है आपके रिगार्डिंग, वो प्यार उनसे बहुत ज़्यादा अलग है। वो प्यार अलग इसलिए है कि पहले इनको लगता था कि अगर आप इनको कोई चीज़ देते हो तो तभी आपको ये बदले में देंगे, पर मुझे लगता है इस बार ये आपसे कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं। ये पर्सन सिर्फ आपको देना चाहते हैं। Ask for help from others, remain positive. अगर ये पर्सन खुद पर अभी डाउट करते रहें, इनकी एनर्जी यही बताती है, तो ये पर्सन बहुत ही जल्द दूसरों से मदद लेने के लिए तैयार होते हुए दिख रहे हैं। दूसरों से पूछते हुए, ज़रूर यहाँ पे कोई मेल फिगर है या फिर फीमेल फिगर हो सकती है। मैंने बोला ग्रैंड पेरेंट्स जो आपके रिश्ते में आगे बढ़ने के लिए बहुत सही सलाह देंगे। और यहाँ पे भी रेनबो है, यहाँ रेनबो है और यहाँ पे रेनबो तो मुझे बहुत मिक्स नज़र आ रहा है। इसका मतलब ये है, अगर आप गाइस ध्यान से देखोगे, इसका मतलब ये है कि हो सकता है वो कोई एक्शन लेने के लिए बोले और वो जो एक्शन होगा आपके रिश्ते के लिए बहुत फ्रूटफुल होगा और आपके पर्सन को इस चीज़ में पॉजिटिव होने की ज़रूरत है। जब भी आप किसी बड़ों से गाइड लेते हो ना, तो ऐसे होता है कि आई मीन गाइडेंस लेते हो तो ऐसे होता है कि वो बहुत एक्सपीरियंस होते हैं तो आपको सही बताते हैं, वो किसी का बुरा नहीं चाहेंगे। दिल जुड़ते हुए यहाँ पे नज़र आ रहे हैं गाइस, बहुत ज़्यादा ही आपके लिए खुशखबरी है। नंबर थ्री आ गया है। बहुत सारी दिक्कतों के बाद मुझे लगता है कि आप दोनों के बीच में बातचीत शुरू होने वाली है। दोनों का रिश्ता खुशियों से भरना वाला है और दोनों ही एक दूसरे से जो चीज़ें शेयर करना चाहते हैं अब वो चीज़ आप शेयर करोगे। ऐसा लगता है कि ये चीज़, ये इस लम्हे के लिए आप दोनों ही बहुत ही टाइम से तड़प रहे थे और आपकी इस बार विश फुलफिलमेंट होती हुई मुझे नज़र आ रही है। यहाँ पे टीच का कार्ड आ गया है, नंबर फाइव आ गया है, मूव, देख लीजिए ये कार्ड भी शानदार आया है जो आप दोनों की पार्टनरशिप को बता रहा है। मतलब कि दोनों ही एक दूसरे की ज़रूरतों को समझ रहे हो। आपके पर्सन ऐसा महसूस कर रहे हैं कि वो आपका पर्सपेक्टिव धीरे धीरे समझ रहे हैं। आपका नज़रिया क्या था, आपका उनको डांटने का मतलब क्या था, आप हमेशा उनको लेके इतना प्रोटेक्टिव क्यों रहते थे, आप हमेशा उनका इंतज़ार किया करते थे। अब जाके इस पर्सन को समझ आ रहा है और ये पर्सन चाहते हैं आपकी तरफ लीड लेना, ये चाह रहे हैं आपकी तरफ एक्शन लेना। करेंटली मैं बता रही हूँ इस पर्सन की एनर्जी ऐसी है जहाँ पर ये अपने ओल्डर सेल्फ को छोड़ रहे हैं, पुरानी एनर्जीज़ को रिलीज़ कर रहे हैं धीरे धीरे। इस पर्सन के हाथ में एक मैप है, एक प्यार का मैप है, या ये कह लो कि एक प्लान है जिस पे, जिस रास्ते पे चल के ये आपके पास आना चाहते हैं। मुझे लगता है इस रास्ते में जो चीज़ें इनको अनकंफर्टेबल करेंगी या इनकी लाइफ में अगर कोई ऐसा इंसान है, जैसे आपकी लाइफ में कोई ऐसा इंसान है जो इनको फूटी आंख नहीं सुहाता, उनको भी ये पर्सन अपनी तरफ कर लेंगे, सिर्फ और सिर्फ आपकी खातिर, सिर्फ और सिर्फ आपको पाने के लिए। दिल जुड़ेगा, रीयूनियन होगा, दोनों ही एक दूसरे के साथ आओगे, दोनों ही एक दूसरे की साइड को समझोगे और आगे की ओर यहाँ पे आपका रिश्ता बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, मूव करता हुआ नज़र आ रहा है। इस बार आपको ऐसा महसूस नहीं होगा कि आप इस रिश्ते में अकेले हो, आपको इस बार पार्टनरशिप मिलने वाली है, आपको पार्टनरशिप समझ आने वाली है। आपके पर्सन देखो, गिविंग एंड रिसीविंग दोनों तरफ से यहाँ पे इक्वल एफर्ट्स नज़र आ रहे हैं। ऐसा लगता है ये रिश्ता खिलने वाला है, हर तरफ से सबकी ब्लेसिंग, लव अबाउंड्स। देख लीजिए पूरी तरीके से मुझे लगता है यहाँ पे हार्ट चक्र, ओ my God, वहाँ पे दिल जहाँ पे लाइगेट हो रहे हैं वहाँ पे नंबर वन है, यहाँ पे नंबर वन है। सुप्रीम कार्ड यहाँ पे आ गया है बहुत सारी पॉजिटिविटी के साथ, जिसका मतलब यह है कि आपको एक होराइजन दिखने वाला है, डेडिकेटेड एफर्ट।
नंबर एट, इन्फिनिटी। समझ लो कि आपके पर्सन अब आपकी मुट्ठी में आ गए हैं। जिस पर्सन को आप बोलते थे ना कि यार तुम तो मेरे हाथ से निकल गए, वही पर्सन आपके हाथ में आने के लिए तड़प रहे हैं। मुझे लगता है ये पर्सन आपके सामने सारी सच्चाई बताएंगे। मुझे लगता है ये पर्सन जो अपना रियल सेल्फ है ना, जो अभी तक ये आपसे छुपाते आए थे डर के उससे, जजमेंट के उससे, तो ये देखो नंबर एट है, नंबर एटीन है, एट वन एट भी बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे स्पेसिफिक एंजल नंबर आ गया है। इसका मतलब ये है इनफाइनाइट लव बिगिंस, ठीक है। ये पर्सन अब आपको दिखा देना चाहते हैं, ये आपके साथ एक मौका चाहते हैं। देखो ये ग्रास पे खड़े हैं, इसका मतलब ये है अबंडेंस बहुत ज़्यादा होने वाली है। एक बार ये अपनी चुप्पी तोड़ के आपको सच बताते हैं, आपको ऐसा लगेगा जो हवा में थोड़ी सी खलिश थी, आपको इनका नाम सुनते ही जो भारीपन महसूस होता था, या ऐसा लगता था कि शायद अब इस जन्म में कभी मिलना नहीं होगा, एकदम से ऐसा लगेगा कि लाखों जन्मों की जो जर्नी है एक बार में पूरी कर ली। ऐसा लगता है ये पर्सन पूरी तरीके से आपको सपोर्ट करेंगे, चाहे आपके करियर में हो, चाहे आपको कुछ भी हो, चाहे आप कुछ करना चाहते हो, चाहे आपके बिजनेस में हो, आपकी लाइफ में आपके पर्सन आपका एक बहुत तगड़ा सपोर्ट सिस्टम बनने वाले हैं। अगर आप इमोशनल हो ना, यकीन मानो ये पर्सन आपके इमोशनल फ्लक्चुएशंस है जो, या फिर आप बहुत इमोशनल हो, आप सह नहीं पाते हो, ये पर्सन आपको इतना ज़्यादा मजबूत बना देंगे अपने सपोर्ट से। क्योंकि ऐसा लगता है ये पर्सन जब दूसरों से गाइडेंस लेके आएंगे तो एक एंजल ब्लेसिंग भी है इनके पास, एंजल ब्लेसिंग भी है, ठीक है। मेरा एक्चुअली टाइमर पे ध्यान जा चुका है और इलेवन इलेवन आने वाला है। Three two one, eleven eleven, <laughs> make a wish. चलिए अभी सभी ना हम सारे मिलके विश मांगते हैं। आइज क्लोज करिए, टेन सेकेंड के लिए अपनी विश को मांगिए, दिल से मांगना। विश मांग लिया आपने, चलिए उसको रिलीज़ कर दीजिए। विश मांग के बस उसको छोड़ दीजिए, वो अपना काम करेंगे, जो ऊपर है वो अपना काम करेंगे। तो आइए मेरे पास दोबारा से आइए। <laughs> विश आपकी चली गई, आपकी विश ज़रूर ग्रांट होगी। दिल में विश्वास रखिए, मन में शांति और प्यार से उस विश को रिलीज़ कर दीजिए। देखिए ये पर्सन जब भी आपके सामने पूरी सच्चाई रखेंगे ना, तब आपको अंदाज़ा होगा कि ये बाहर से दिखते कुछ और हैं, अंदर से इतनी ज़्यादा सॉफ्टनेस है, अंदर से इतना ज़्यादा प्यार भरा हुआ है, अंदर से इतनी बेचैनी है, बेताबी है, बस आपको पा लेना चाहते हैं। बस अब ये आपसे दूर नहीं जा पा रहे हैं, आपको ज़्यादा मतलब वेट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है।
ये एनर्जी है। जैसे होते नहीं है कि अपने परफॉर्मेंस का वेट करते हैं, मेरी बारी कब आएगी, वैसी एनर्जी दिखाई दे रही है। सोच रहे हैं हमारी बारी कब आएगी। रिफ्यूजिंग टू सी, क्या मतलब है इसका, अभी क्लैरिफाई करते हैं। एंजल्स, ये रिफ्यूजिंग टू सी का क्या मतलब है, हमें गाइडेंस दीजिए। और नंबर टू आया है, ओके, ब्लॉसम, ओके, हम्म, पता चल गया। चलिए एक बात बोलूं, बिलीव एंड सक्सीड, अब तो बिल्कुल क्लैरिटी आ गई। नंबर टू, दोनों को ना, दोनों की कुछ आदतों से बहुत ज़्यादा चिढ़ है। हो सकता है इस वजह से दोनों को बहुत मनमुटाव हुआ हो, दोनों को बहुत दिक्कत होती है, क्योंकि दोनों में से कोई मतलब झुकना नहीं चाहता, हर कोई एक दूसरे के ऊपर से मतलब गुजर के जाना चाहता है। तो ऐसा लगता है कि ये पर्सन ना अब ना आपके अंदर वो चीज़ों को इग्नोर करेंगे। अब दोनों के बीच में मैं देख रही हूँ एडजस्टमेंट होगी, दोनों अपना सिर झुकाएंगे और जो भी होगा वो म्यूचुअल होगा, दोनों की तरफ से होगा। ये रिश्ता आप दोनों का है, किसी एक तरफ से यहाँ पे ताली नहीं बजेगी। दूसरी बात और भी यहाँ पे नज़र आ रही है कि आपके पर्सन जो पहले नेगेटिव माइंडसेट रख रहे थे उससे आज़ाद होते हुए नज़र आ रहे हैं। और यहाँ पे ब्लॉसम वाली एनर्जी हमें साफ बता रही है कि ये पर्सन देखो आग और यहाँ पे पत्ती, मतलब फायर एंड वाटर, यानी कि नेचर का यहाँ पे रीयूनियन है। दोनों बहुत डिफरेंट हो, लेकिन एक दूसरे की खूबियाँ और खामियाँ को यहाँ पे आप पूरी तरीके से अपनाने वाले हो। इस वक्त आपके पर्सन की एनर्जी ये कहती है कि ये ना आपको पूरी तरीके से अपने बच्चे के जैसे केयर करेंगे। पूरी तरीके से ऐसा लगेगा कि आपको बेतहाशा प्यार करने वाला कोई है और आपका हाथ पकड़ के आपको आगे की ओर गाइड करने वाला कोई है, क्योंकि अभी तक ये रोल सिर्फ और सिर्फ आपका नज़र आ रहा था। पर मुझे लगता है कि ये पर्सन, देखो नंबर फोर यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन, जिस तरीके का प्यार आपने दिया है उससे चौगुना प्यार आपको मिलने वाला है इस पर्सन की तरफ से। पूरी तरीके से ये पर्सन अपनी और आपकी लाइफ की बागडोर अपने हाथ में लेना चाहते हैं, ये सरेंडर करना चाहते हैं, पता है आपके सामने। जैसे बोलते हैं ना, जो हुक्म हो आका, जो कहोगे वो करेंगे, इस तरीके की एनर्जी है। मतलब पूरे मतलब चिराग अपने पास रखना, उसको रगड़ना है, जो ये निकलेंगे ना, ये जीनी नहीं होंगे, ये आपके पर्सन होंगे। जो बोलोगे आपका विश सर आंखों पर, आपका हुक्म सर आंखों पर, ठीक है। ऐसे ही वाली एनर्जी यहाँ पे दिखाई दे रही है पूरी तरीके से। मतलब इतना ज़्यादा ये डेडिकेटेड रहेंगे ना आपकी तरफ, डेडिकेशन बहुत नज़र आ रही है आपके लिए, स्पेशली एफर्ट्स, डेडिकेशन बहुत नज़र आ रही है।
ठीक है। असेंडेड मास्टर्स, साफ पता चल रहा है कि आपका कनेक्शन स्पिरिट ने प्रोटेक्ट कर रखा है। आपके ऊपर और आपके पर्सन के ऊपर चारों तरफ से ब्लेसिंग्स है। कॉन्शियसनेस, विक्टिम मेंटालिटी, ठीक है। देखो यहाँ पे साफ पता चल रहा है कि आपके पर्सन को इस बात का एहसास है कि इन्होंने गलती की है, इस बात का एहसास है कहीं ना कहीं इस रिश्ते को ख़राब करने वाले आपके पर्सन ही रहे हैं, ठीक है। उन्होंने काली करतूतें अपने मान ली है और इस वजह से कहीं ना कहीं अभी तक इमोशनली आपसे आज़ाद नहीं हुए हैं, क्योंकि इन्होंने अभी तक आपको जस्टिस नहीं दिया है। आज़ाद होंगे भी कैसे, हमेशा अपने आप को विक्टिम महसूस करते हैं। इन्होंने आपको छोड़ा है, ये आपके गुनहगार हैं, पर इनको महसूस होता है कि इनसे कोई गुनाह हुआ है, तभी तो ये अपनी गुनाहों को, अपने गुनाहों ठीक करने के लिए, अपने गुनाहों को माफ़ करवाने के लिए आपके पास आ रहे हैं। देखिए यहाँ पे ब्लू एनर्जी है, यहाँ पे ब्लू एनर्जी है। They want माफ़ी फ्रॉम you, they want कि आप इनको माफ़ करो, they want आप इनको दिल से अपनाओ, ठीक है। इसीलिए तो आपके पर्सन को चैन नहीं आ रहा है, क्योंकि ये देखिए स्टक एनर्जी में है। और देखिए स्टक एनर्जी में होने के बावजूद ये पर्सन आपके साथ एक न्यू एनर्जी चाहता है। Infinite number eight, they want a new beginning with you, ठीक है। आपकी तलाश है। देखो ये एनर्जी इतनी स्टक है पर ये फिर भी आपको देख रहे हैं। देखो ब्लॉसम, फिर भी आपकी तरफ नज़र है इस पर्सन की। बिहाइंड अ मास्क, आपके पर्सन आपको ना करीब से जानना चाहते हैं, ये आपको और ज़्यादा समझना चाहते हैं। ये अच्छे तरीके से जानते हैं कि आपने इनसे बहुत सच्चा मोहब्बत किया है, बहुत शिद्दत वाला प्यार किया है। इसी वजह से बोलते हैं ना, मोहब्बत थी इसलिए जाने दिया, ज़िद होती तो बाहों में होती। तो आपने इस पर्सन को इतना हर्ट किया है ना, आई I mean mean, आपके पर्सन बोल रहे हैं कि उन्होंने आपको इतना हर्ट किया है ना कि शिद्दत वाला प्यार था, कभी भी आपने उनका नुकसान नहीं किया, हमेशा से आप फिर भी उनके हितकारी रहे हो, हितैषी रहे हो, हमेशा आज भी अच्छा ही चाहोगे, कभी भी आपने उनको नुकसान नहीं पहुंचाया, वरना कोई और होता तो उनको सज़ा दिलाता। टीचर, इन्होंने कभी भी ना आपको, मतलब आपने कभी भी अपने पर्सन को एक्सपोज नहीं किया, ना ही उनके बारे में ऐसे कोई सबूत लीक किए हैं ना कुछ, कभी भी आपने उनको हानि पहुंचाने की कोशिश नहीं की है, ठीक है। तो आपके इनके पास होने से या आपके उनके लाइफ में होने से इस पर्सन को, इस पत्थर दिल को आपने चेंज कर दिया है, सही बता रही हूँ, ठीक है। ग्रेट अचीवमेंट, यहाँ पे अवार्ड्स, कोई सौदा होता हुआ दिख रहा है, प्यार का सौदा, अच्छा सौदा बोल रही हूँ, जहाँ पे यहाँ पे ग्लास दिख रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा प्रोस्पेरिटी, बहुत ज़्यादा अबंडेंस और यहाँ पे बहुत ज़्यादा अचीवमेंट। लगता है कि दोनों की एनर्जी में बहुत चेंज है, दोनों ही एक दूसरे की तरफ लौट रहे हो, खुद की तरफ लौट रहे हो, दोनों एक दूसरे के प्रति बहुत ज़्यादा प्यार महसूस कर रहे हो। ये आपके लिए अचीवमेंट है, आपके रिश्ते में एक नया लेवल है ये, ठीक है। ट्रैवल हो सकता है ये पर्सन आपको ट्रैवल करते हुए कहीं मिले या आपका कहीं जाने का बन रहा हो और ऐसा लगता हो कि नहीं जाना है, नहीं जाना, जाना है, नहीं जाना। आपको इस ट्रिप पे या फिर जहाँ पे भी आपको आउट ऑफ स्टेशन या कहीं ट्रैवल करने का बन रहा है ना, या आपके फ्रेंड्स आपको बहुत ज़्यादा बुला रहे हैं कहीं पे, आपको ज़रूर से जाना चाहिए। जहाँ पे आपको ऐसा नहीं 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 हो रहा ना, हाँ ना हाँ ना, वहाँ डेफिनेटली जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपके आपके पर्सन से मिलने के चांस है। लो जी, हिंट भी दे दी। नंबर टू वाली energy planning and action travel से रिलेटेड है। अगर प्लानिंग और एक्शन लेना है तो आपको डेफिनेटली जाना चाहिए, करना चाहिए, प्लान करना चाहिए, एक्शन भी लेना चाहिए, कोई भी इवेंट मिस नहीं करना चाहिए। स्पिरिट द सीक्रेट टेम्पल, ये आपकी डेस्टिनी है। जहाँ कहीं पे भी आप अपने पर्सन से टकराओगे ना, वो आपके लिए एक बहुत सीक्रेट प्लेस होगी। हो सकता है आप टेंपल में मिलो या किसी पूजा के जगह पे मिलो या कहीं कहीं पे भी आप जाते हो प्रे करने के लिए, तो ज़रूरी है वो स्पिरिचुअली होगा। स्पिरिचुअली कोई जगह हो सकती है या अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर पे या किसी के साथ होगी, कोई स्पिरिट से रिलेटेड होगा, ठीक है। बहुत डिवाइन प्लेस होगी, बहुत शांति वाली प्लेस होगी। हो सकता है कहीं ट्रैवल हो रहा हो, ट्रैवल करके जाने का कहीं प्लान बन रहा हो, उसी दौरान आपके पर्सन के आपसे मिलने के बहुत चांसेस है, या हो सकता है वो आपको उसी दौरान कांटेक्ट करे, ठीक है। यहाँ पे हिंट है, कॉन्शियसनेस, अपनी पर्सपेक्टिव को ब्रॉड रखिए। आप ये मत सोचिए कोई भी चीज़ हो गई है तो फाइनल हो गई है, फाइनल कुछ नहीं होता। एनर्जीज कीप ऑन चेंजिंग। इस वक्त आपकी एनर्जी बहुत फ्रूटफुल है। फैमिली, फैमिली का कार्ड आया है। फैमिली का कार्ड आने का मतलब है न्यू बिगनिंग, यूनिटी हो रही है, पुराने रिश्ते जुड़ रहे हैं धीरे धीरे। इंटेंशन, डिस्कवरी, ये देखो ये पर्सन डिस्कवर कर चुके हैं आप इनके लिए कितना ज़्यादा प्रीशियस हो। इनका इंटेंशन है आपके साथ करंट एनर्जी को बदलना और एक फैमिली को स्टार्ट करना। फैमिली मतलब union, growth, bonding, love, sharing, empathy, सारी फीलिंग्स जहाँ पे यहाँ पे शेयरिंग हो, तो यहाँ पे आप दोनों के बीच में एक्सचेंज होता हुआ नजर आ रहा है। ये रहे male, divine male, divine female, दोनों की एनर्जी, दोनों का नज़रिया बदल रहा है, दोनों की एनर्जी में शिफ्ट आया है, दोनों ही एक दूसरे को बहुत खुले दिल से एक्सेप्ट करने की सोच रहे हो और दोनों का रियूनियन आप दोनों की फैमिली के रूप में रिजल्ट कर रहा है। तो ये रीडिंग कैसी लगी मुझे बताइएगा ज़रूर। आशा करती हूँ अच्छी लगी होगी। जल्दी से वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग इंतज़ार कर रही है, उसको देख के ज़रूर से जाइएगा। Take care, bye bye.